Hi, I hope you all are doing well. आज हम बात करेंगे Eucalyptus Essential Oil के बारे में, जो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि इसके कितने सारे benefits हैं आपकी बॉडी और ब्रेन के लिए। तो Eucalyptus oil को आप सीधे यूज़ ना करें तो बेटर होगा। आप इसको किसी कैरियर ऑयल में डाल के यूज़ करें। इसके कैरियर ऑयल जो सबसे अच्छे इसके साथ काम करते हैं वो तो एक तो है कोकोनट ऑयल और दूसरा है गोल्डन होहोबा ऑयल और तीसरा है आर्गन ऑयल। अगर इन तीन कैरियर ऑयल के साथ आप Eucalyptus oil को यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी सारे benefits होंगे। और चौथा आप आलमंड ऑयल आलमंड ऑयल यानी कि बादाम के तेल के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आती हूँ कोल्ड और कफ। अगर जिनको कोल्ड कफ का प्रॉब्लम है, लंग में कंजेशन है, तो वो इसको इन्हेल कर सकते हैं अपने हैंकरचीफ में डाल करके। अदरवाइज़ आप एक लीटर पानी को गर्म करके उसमें टेन ड्रॉप्स ऑयल डालें या उससे कम क्वांटिटी में पानी गर्म करके जितना आपको ज़रूरत है, जितने में आप इन्हेल कर सकते हैं, थ्री टू फोर ड्रॉप्स डाल के भी इन्हेल कर सकते हैं। और इन्हेल करने से क्या होगा, आपका जो म्यूकस है वो क्लियर होगा, लंग से भी जो म्यूकस है वो भी निकलेगा, थ्रोट म्यूकस को क्लियर करेगा। इसे अगर कैरियर ऑयल यूज़ कर रहे हैं, यानी कि इन तीनों कैरियर ऑयल में अगर आप इसको मिक्स करके यूज़ करना चाहते हैं तो इसका जो मिक्सचर है वो आप अपने चेस्ट पे लगा सकते हैं, उससे चेस्ट कंजेशन दूर होता है। थ्रोट पे लगा सकते हैं, आपको उससे भी कफ, कोल्ड और कंजेशन में हेल्प मिल सकती है। ये headache को दूर करने के लिए और stress को दूर करने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो आप इसे अपने हैंकरचीफ में डाल सकते हैं तीन से चार ड्रॉप और इसको आप इन्हेल कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसको अपना जो ऑयल है, कैरियर ऑयल है, उस वो उसके साथ मिक्स करके और उसको अपने हेड हेड पे मसाज कर सकते हैं। उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर किसी को माइग्रेन का प्रॉब्लम है या सीवियर headache है, उसमें ये काफ़ी हेल्पफुल है। जिन लोगों को इंसेक्ट बाइट है या बर्न है या cut है, तो ये मिक्सचर को कैरियर ऑयल के साथ इसको मिक्स करके, Eucalyptus oil की कुछ ड्रॉप मिक्स करके आप उस जगह पर लगा सकते हैं। इससे बहुत जल्दी हीलिंग होती है। ये एंटीसेप्टिक है, एंटीबैक्टीरियल है, एंटी फंगल है। एंटी फंगल होने की वजह से आ, आपके अगर आप इसे हेड मसाज करते हैं इसके मिक्सचर से तो dandruff क्योर करता है, आपके हेयर फॉलिकल को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हेयर ग्रोथ में हेल्प करता है और हेयर के टेक्सचर को भी इम्प्रूव करता है। ये बीपी को कम करने में काफ़ी हेल्पफुल है। आ, अगर आप इससे बीपी कम करना चाहते हैं तो आप इसे इन्हेल कर सकते हैं या अपने घर में डिफ्यूज़र जो यूज़ करते हैं, लैम्प डिफ्यूज़र, उसको दो तीन बार दिन में यूज़ कर सकते हैं। तो इससे बीपी जो बढ़ा हुआ बीपी होता है वो कम हो जाता है। ये एंटी इन्फ्लामेटरी है तो Joint Pain में इसका काफ़ी यूज़ है। आप इसे किसी भी कैरियर ऑयल के साथ मिक्स करके आप अपने जॉइंट पे मसाज कर सकते हैं और ये काफ़ी जल्दी आपको रिलीफ देगा। जिन लोगों को बैड ब्रेथ का प्रॉब्लम है वो एक से दो ड्रॉप Eucalyptus oil एक ग्लास वाटर में डाल करके उससे गुनगुने पानी में डाल करके उससे गार्गल करें। आपकी बैड ब्रेथ की जो प्रॉब्लम है वो एकदम से सॉल्व हो जाएगी, आपको फ्रेशनेस का एहसास होगा। आपको रिफ़्रेश फील करना है या एयर को फ्रेश करना है अपने घर की, तो आप इसे एक सोल्यूशन बना के रख लीजिए अपने पीने वाले पानी का, लाइक एक लीटर या आधे लीटर की बॉटल में। उसमें अगर आधा लीटर है तो फाइव ड्रॉप्स डालिए Eucalyptus oil, एक लीटर है तो दस ड्रॉप डालिए और उसको जब भी आपको लगता है अपने रूम में फ्रेशनेस चाहिए या एयर को चेंज करना है तो आप इसका स्प्रे अपने पूरे रूम में कर सकते हैं या अपने ऊपर भी कर सकते हैं। So in this way eucalyptus oil is helpful in many ways. एक तो ये एंटी इन्फ्लामेटरी है तो Joint Pain को दूर करता है, एंटी इन्फ्लामेटरी होने की वजह से headache दूर करता है, एंटी बैक्टीरियल एंटी फंगल होने की वजह से आपकी dandruff क्योर dandruff को रिमूव करता है और आपके जितने भी बर्न्स कट्स हैं, इन्फेक्शन ulcers हैं, उनमें बहुत हेल्पफुल है उनको क्योर करने में। किसी भी इंसेक्ट बाइट होती है जैसे कि मस्कीटो बाइट हो गई या किसी भी इंसेक्ट बाइट में, ulcers में, सोर्स में, cut में आप इसको जो है लगा सकते हैं। दो से तीन ड्रॉप कॉटन में लीजिए और उसको सीधे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी महंगा ऑयल नहीं है। मैंने रसा का ऑयल लिया था सेवेंटी फाइव रुपीज़ में। आपको और भी दूसरे ब्रांड में भी मिल जाएगा, one fifty, two hundred, two fifty, अलग अलग ब्रांड के अलग अलग रेट होते हैं। तो आप इसको लेकर के यूज़ कर सकते हैं और हर जगह ये यूज़ होता है। आप इसे रूम की फ्रेशनेस के लिए यूज़ कर सकते हैं, एज एयर प्यूरीफायर यूज़ कर सकते हैं। आप इसे इंसेक्ट बाइट में, मस्किटो बाइट में यूज़ कर सकते हैं, कॉकरोच मस्किटोज़ भगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, Joint Pain में यूज़ कर सकते हैं, एज एन एनाल्जेसिक्स, headache के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यही बोलूँगी कि आप इस ऑयल को यूज़ कीजिए, आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। बस कोशिश ये कीजिए कि इसे डायरेक्ट अप्लाई करें और अगर डायरेक्ट अप्लाई करना भी चाहते हैं तो कॉटन में लगा करके जिस जगह जो अफेक्टेड जगह है, जैसे ulcer है या cut है, उसमें लगाएं। पूरे फेस पे डायरेक्टली ना लगाएं, कैरियर ऑयल यूज़ करें या वाटर का यूज़ करें। आप इसे अपने शावर में यूज़ कर सकते हैं, यानी कि शावर जब आप लेते हैं गर्म पानी से तो उससे पहले अपने शावर पे दो तीन ड्रॉप लगा दीजिए। इसकी जो वेपर्स होंगी वो आपको फ्रेशनेस देंगी, आपको anxiety को, आपकी anxiety को दूर करेंगी, आपकी stress को दूर करेंगी। कोई भी बॉडी एक अगर आपको किसी तरीके का है उसको दूर करेंगी। किसी भी बॉडी पार्ट में अगर आपको पेन हो रहा है उसमें आपकी हेल्प करेंगे दूर करने में। तो इस ऑयल का एज I said आज हमने बहुत कुछ डिस्कस किया है और मुझे उम्मीद है कि आप इसे यूज़ ज़रूर करेंगे और बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स आपको मिलेंगे, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हैं। और आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिए, मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए मेरे साथ, मेरे वीडियोस देखते रहिए, व्यूज़ बढ़ाते रहिए और फ़ायदा भी उठाते रहिए। तो take care and good bye.